हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद यही है कि आप सब सही हैं। मैं अभिनव खरे आपका स्वागत करता हूं ड्रीमर्स एकेडमी के ऑनलाइन पोर्टल पर। बेटा पिछले कुछ दिनों में लगातार ये देखा गया है कि NDA एज लिमिट को लेकर बच्चों की इंक्वायरीज काफ़ी ज़्यादा हैं। दूसरा ओटीआर को लेकर भी बच्चों के काफ़ी सवाल रहते हैं। तो आज इन दोनों ही बातों पर हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। आज के सेशन में जानेंगे कि जब NDA का एग्ज़ाम आप फिल कर रहे होते हैं तो क्यों साढ़े अट्ठारह साल से ज़्यादा की एज का पर आप उस एग्ज़ाम के फॉर्म को फिल नहीं कर पाते हैं, जबकि वहाँ पर तो साढ़े उन्नीस यानी नाइनटीन एंड हाफ ईयर दी गई है। एक्चुअल में अगर हम बात करते हैं तो आज पहले बात करेंगे NDA के एज लिमिट के बारे में। तो अभी जो हम देखते हैं बेटा, हमारे सामने ये बात आती है कि आपका NDA के अकॉर्डिंग जो एज क्राइटेरिया है NDA कैंडिडेट के लिए वो साढ़े सोलह साल से साढ़े उन्नीस साल तो है, लेकिन जिस समय आप एग्जाम का फॉर्म फिल करने जा रहे हैं तो एग्जाम का फॉर्म फिल करते हुए आप देखते हैं कि वो आपको साढ़े अट्ठारह साल के बाद या एटीन एंड हाफ ईयर के बाद एलिजिबल नहीं मानता है। एक्चुअल में साढ़े उन्नीस साल जो बेटा आपकी NDA की एज रहती है वह NDA ज्वाइन करने की एज है, ना कि फॉर्म को फिल करने की एज है। जैसे अगर हम बात करें जो आप अभी अप्रैल के अंदर एग्जाम देंगे तो उसके लिए जो आपकी एज एलिजिबिलिटी थी वो बेटा आपकी 2 जुलाई 2005 से और 1 जुलाई 2008 के बीच थी। यानी जिन बच्चों का जन्म 2 जुलाई 2005 के बाद और 1 जुलाई 2008 से पहले हुआ था वही NDA के फॉर्म को फिल कर सकते थे। अब अगर हम बात करें सितंबर के लिए तो यही बड़ा सवाल है बच्चों के मन में कि सितंबर अटेम्प्ट के लिए उनकी एज लिमिट क्या रहने वाली है। अगर हम सितंबर अटेम्प्ट की बात करते हैं तो उनकी एज लिमिट बेटा 2 जनवरी 2006 से और 1 जनवरी 2009 रहेगी। यानी सितंबर पेपर के अंदर वह बच्चे एग्जाम फॉर्म फिल कर पाएंगे जिनकी डेट ऑफ बर्थ आपकी 2 जनवरी 2006 के बाद है और 1 जनवरी 2009 से पहले है। तो जिन बच्चों का एज या डेट ऑफ बर्थ इस बीच में आता है तो वह बच्चे क्या होंगे, एप्लीकेबल होंगे। तो इसी वजह से कहा जाता है कि साढ़े उन्नीस आपकी NDA ज्वाइन करने की डेट है। अगर आपको फॉर्म फिल करना है तो उससे हम एक साल कम कर लेते हैं, वह डेट कितनी रह जाती है बेटा, वो साढ़े अट्ठारह साल ही आपकी उम्र रह जाती है। तो साढ़े सोलह से साढ़े अट्ठारह साल ट्वेल्थ अपीयरिंग बच्चा इसको फॉर्म को फिल कर सकता है। ये बात भी ध्यान देने वाली है कि जो बच्चा ट्वेल्थ अपीयरिंग में है, है ना, तो ट्वेल्थ करते करते और ट्वेल्थ पास दोनों ही बेटा बात याद रखेंगे, ट्वेल्थ अपीयरिंग और ट्वेल्थ पास बच्चे दोनों ही क्या होंगे, आपके एप्लीकेबल होंगे, एलिजिबल होंगे NDA के फॉर्म को फिल करने के लिए। लेकिन वही बात है कि उनकी एज आपकी किससे ज्यादा ना हो जाए, साढ़े अट्ठारह साल से ज्यादा ना हो जाए। उसके बाद अगर हम बात करते हैं बेटा, ये भी बात आप ध्यान रखेंगे, यहां पर जिस समय आप NDA को ज्वाइन कर रहे हैं उस समय आपकी एज साढ़े सोलह सौ या इससे ज्यादा या इतनी हो गई होनी चाहिए। और वो एज कब तक ज्वाइन कर सकते हैं, साढ़े उन्नीस साल तक की एज में आप क्या कर सकते हैं, NDA को ज्वाइन कर सकते हैं। वहीं दूसरा और बड़ा सवाल आजकल जो बच्चों के अंदर रहता है वह ओटीआर को लेकर है। अगर ओटीआर जो कि पहले नहीं होता था, यूपीएससी ने अब वन टाइम रजिस्ट्रेशन का एक प्रोसेस शुरू किया है। वन टाइम रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस का मतलब कि आपका सारा डिटेल वो पहले से ही अपने पास रखेंगे। यूपीएससी के अदर फॉर्म्स भी अगर आप फिल कर रहे हैं तो फिर याद रखना यही ओटीआर आपके क्या करेगा, काम आएगा। तो पहले क्या होता था, इलेवेंथ क्लास का बच्चा फेक इंफॉर्मेशन के साथ एग्जाम में बैठ जाता था। लेकिन अगर अभी कोई बच्चा इलेवेंथ में है या मैं यूं कहूं कि वो एलिजिबल नहीं है और उसने फेक इंफॉर्मेशन देके ओटीआर फिल किया और NDA का फॉर्म फिल किया, तो वो ये याद रखे कि वह ओटीआर अगर वो समय रहते चेंज नहीं करता है, अगर वो है समय रहते चेंज नहीं करता है, तो वह इंफॉर्मेशन कंप्लीट फिर पूरे यूपीएससी उसी को ही क्या मानेगा, सही मानता रहेगा। इसी वजह से जो बच्चा इलेवेंथ का है उसको यह सलाह दी जा रही है कि भाई आप NDA के अटेम्प्ट देने के लिए ओटीआर फिल करके फॉर्म को फिल ना करें, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो यूपीएससी ओटीआर के जरिए आपके द्वारा दी गई वही इंफॉर्मेशन को क्या मान लेगा, रियल मान लेगा। तो जिसकी वजह से बेटा आपको क्या हो सकती है, समस्या हो सकती है। तो दोनों चीजें आज की आपकी क्लियर रही होंगी। ओटीआर में कोई फेक इंफॉर्मेशन देनी नहीं है, यानी वो बच्चे जो सोचते हैं कि इलेवेंथ क्लास में रहते हुए या जो अभी एलिजिबल नहीं है कि चलो हम ट्राई कर लेते हैं, देख लेते हैं NDA का एग्जाम देकर देखेंगे कैसा जाएगा, तो उनके लिए बेटा अब ये बात सही नहीं है। बेटा एग्जाम तो आप बाद में भी दे लेंगे, जैसे ही एग्जाम होता है उसके बाद पेपर्स आपको मिल जाते हैं, यूपीएससी की साइट से आप प्रीवियस ईयर डाउनलोड कर लेते हैं, तो इससे कोई समस्या वाली बात नहीं है। तो ये बात बेटा दोनों ही इंफॉर्मेशन आपके लिए बेहद जरूरी थी। उसके साथ मैं बता दूं कि जो बच्चे ऑफलाइन ड्रीमर्स एकेडमी में आना चाहते हैं तो 15 मार्च से हम उनके लिए बैच स्टार्ट कर रहे हैं। वहीं वो बच्चे जो ऑनलाइन पढ़ना चाहते हैं तो उनके लिए भी संकल्प और विजय बैच 15 मार्च से स्टार्ट हो जाएगा। तो उसमें बैच में आप एनरोल कीजिएगा, क्लिक द लिंक बिलो नीचे दिया गया है, ऐप डाउनलोड करके आप उसमें क्या करेंगे, कोर्स को एनरोल कर लेंगे, कोर्स परचेज करेंगे और अपनी तैयारी स्टार्ट कर देंगे। तो दोनों ही इंफॉर्मेशन आपके लिए महत्वपूर्ण है। चलिए जय हिंद। ऐसे ही वीडियो के लिए आप हमें सब्सक्राइब करिए, चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए। जय हिंद।